तो मेश्रम साहब की आप बात करी है जैस सबसे बड़ा जो BAMCEF के टूटने का था प्रॉब्लम थी वो cast की थी। इसको मैं
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
जय भीम, नमो buddha. मैं तो बड़े ध्यान से सुन रहा था कि आप लोगों का ये जो कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली मुझे क्या लग रहा है भाई, हम हमें एक ही साल हुआ है और हम उन संगठनों को चैलेंज कर रहे हैं जो पिछले पच्चीस तीस साल से काम कर रहे हैं। और मैंने जो कुछ देखा है देश में भी और विदेश में भी संगठनों के, भी किसी भी संगठन ने ये गोल नहीं रखा कि हमें संविधान को बचाना है, हमें अपने अधिकारों को बचाना है और इस लड़ाई को आगे लड़ना है और बाबा साहब के मिशन को बचाना है। जितने भी संगठन मैंने देखे हैं वो संगठन बने जरूर हैं, लेकिन उनका गोल सिर्फ बाबा साहब की जयंती मनाने तक, जहाँ अपने महापुरुषों की जैसे श्री गुरु रविदास जी की जयंती मना ली, कबीर जी की जयंती मना ली, बाबा साहब का जन्मदिन मना लिया, उनका महापरिनिर्वाण दिवस मना लिया, जहां तक ही सीमित रहे हैं। और वो अपने आप को बहुत गौरवान समझते हैं, बहुत बड़ा गर्व करते हैं इस पे कि हमने जो संगठन बनाया उसने चार फंक्शन तीन फंक्शंस कर लिए हैं, लेकिन उस फंक्शन से हमें क्या अचीव हुआ क्या नहीं अचीव हुआ। मैं तो विदेशों में देखता हूँ कि भाई हम अपने बच्चों को भी नहीं संभाल सके उस मिशन के साथ जोड़ के, जिसमें हमें अपने बच्चों को लाना था, दूसरों को लाने की तो बहुत दूर की बात है, हमारे बच्चे भी हमारे हाथ से निकल गए। देश में भी बहुत फैमिलीज ऐसी हैं जो खुद तो आते हैं और बहुत से परिवार तो अपनी बीवी को भी साथ नहीं लाके लेके आते, बच्चों को तो साथ लाना बहुत दूर की बात है। आ, मैंने BAMCEF में भी देखा है और मूल निवासी संघ और जितने भी संगठनों में मैं गया हूँ वहाँ सारे मेल ही आते हैं और अपनी बीवीज को भी साथ नहीं लाते। आ, उससे क्या हो रहा है कि बीवी जो है वो अपने अपने कार्यक्रम में बिजी रहती है, तो जो असर आ, हमारे परिवार पे बाबा साहब के मिशन का होना चाहिए था, जो हमें अपने परिवार को बाबा साहब के मिशन की आ, जो कामयाबी थी, जहाँ उसका जो असर हमारे ऊपर होना चाहिए था, जो हमें इस्टेब्लिश करना चाहिए था कि भाई जो कुछ भी हमें मिला, चाहे हम देश में हैं चाहे विदेश में हैं, और वो केवल एंड केवल बाबा साहब Ambedkar की कुर्बानी के बदले मिला, ये हम इस्टेब्लिश नहीं कर पाए। इसीलिए मेरा अपना मानना है कि भाई हम बहुत ज़्यादा स्पीड से बहुत बड़ी चेंज की तरफ़ जा रहे हैं। लेकिन मुझे दिखाई नहीं देती कोई ऐसी मूवमेंट जो खड़ी हो। समण संघ के बगैर मुझे ऐसी कोई मूवमेंट नज़र नहीं आई जो अपने अधिकारों की बात करे, अपने बच्चों के फ्यूचर की बात करे। इसलिए मैं समण संघ को से काफ़ी उम्मीदवार हूँ और आशा रखता हूँ कि समण संघ में अगर हम कामयाब हो जाते हैं तो ना केवल हम कामयाब होंगे, अपने परिवारों को, अपने आने वाले बच्चों को, हर एक को उसमें इन्वॉल्व करेंगे तो ही हमारी कामयाबी नज़र आएगी। वरना अगर हमारे बच्चे किधर और घूमते फिर रहे हैं और हमारी ये बीवियाँ जो हमारी बहनें, माताएँ किधर और जाती रहीं तो फिर हमारा जो जीवन में कामयाब होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। हम, मैंने अपने जीवन में जितनी कोशिश करी है आ, मुझे लग रहा है आज के भाई उसमें बहुत सारी कमियाँ थी जो मैं अपने समय में टाइम टू टाइम उजागर करता रहा हूँ। ये जो मंच का आप कह रहे हैं कि भाई जो मंच पे बैठना सीख जाते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मैं अपने एक साथी को जो चाहल साहब थे, वो काफ़ी अच्छे मेरे साथी थे। हम बाबा साहब मिशन में एक ही बार आए और बहुत अच्छी संस्था के वो फेडरेशन के वो प्रेसिडेंट थे। तो वो मेरे साथ एक बार आगरा में BAMCEF की कन्वेंशन में आए। तो BAMCEF की कन्वेंशन में कम से कम इतना था कि भाई वहाँ कोई फूल माला नहीं देता, कोई आपके हार नहीं डालता, लेकिन मंच ज़रूर देता है। तो जब उनको मंच पे बुलाया गया और वही चीफ गेस्ट थे तो मुझे उनकी इंट्रोडक्शन बोलने के लिए बुलाया गया। तो मैंने उनको, इनको इंट्रोड्यूस किया, उन्होंने अपनी स्पीच रखी, लोगों ने लाइक करी। उसके बाद हम नीचे आ गए। नीचे आ गए तो आफ्टरनून का जो सेशन था, वो दूसरे स्पीकर वहाँ चले गए और एक मंच नया लग गया। मैं भी नीचे बैठा तो वो मुझे धीरे से कहते हैं, अब हम मंच पे नहीं जाएँगे? मैंने कहा, क्यों? अरे अब अब मंच पे तो दूसरे लोग बैठ गए। मैंने कहा, भाई, जहाँ तो ऐसे ही होता है। अब मंच आपका जो सेशन है खत्म हुआ और आपका मंच भी खत्म हुआ। तो आपको ये लगेगा कि उसने उसने मुझे कहा कि अगर आप मुझे ऐसा बताते कि भाई मुझे मंच पे बस सिर्फ़ एक ही बार पाँच दिन में बुलाएँगे तो मैं आता ही नहीं। तो ये मानसिकता जो है हमारी ना आ, काम करने की कि अगर हम मंच ही मिलेगा तो ही जाएँगे मंच ही मिलेगा तो ही काम करेंगे ये मिशनरी भावना नहीं है। ये अपनी ईगो अपना अहंकार अपना जो आ, अपने अंदर जो एक भ्रम पाला हुआ है कि हम मंच के लिए ही बने हैं मंच पे ही जाएँगे ऐसी बहुत सी धारणाएँ हैं जो हमें खत्म करनी होंगी। और मुझे उम्मीद है, मैं आशावान हूँ कि SAMAN SANGH एक नई मूवमेंट चालू कर रहा है। आज तक आज तक मैंने जो कुछ देखा है, उसमें सारा एक फॉर्मेलिटी के तौर पर हम फ़ंक्शन करते थे। फ़ंक्शन में जो कुछ हमने पैसा इकट्ठा किया, जिन लोगों ने पैसा दिया, उनका नाम ले लेते थे, खत्म कहानी। लेकिन अगर मैं तो जहाँ तक भी एडमिट करना चाहूँगा कि मानवर Kanshiram जी ने सबसे बड़ा योगदान दिया बाबा साहब के मिशन में, लेकिन उन्होंने भी कई चीज़ें ऐसी अधूरी छोड़ दी जिनकी वजह से हमारे अंदर फिर से बिखराव आ गया। तो आज SAMAN SANGH को की तरफ़ मैं इस उम्मीद से देख रहा हूँ कि SAMAN SANGH हमारी ये जो प्रॉब्लम्स है या जो हमारा ये जो संघ है, वो बाबा साहब Ambedkar और भगवान बुद्ध को और हमारे महापुरुषों को इन टोटलिटी लेके चले। ऐसा नहीं है कि इसमें भी कल को जो पॉलिटिकल फ़ील्ड के लोग हैं वो पॉलिटिकल को ले जाएँ, जो समाज के हैं वो समाज को ले जाएँ, जो आर्थिक के हैं वो आर्थिक को ले जाएँ, जो एजुकेशनल के हैं वो एजुके तो ऐसा अगर छोटे छोटे कंसेप्ट में हम इसको बदल लेंगे तो वही सिचुएशन हमारे सामने फिर आ जाएगी कि हम बिखरेंगे तो हम लूज कर जाएँगे। United we will win, divided we will fall. ये एक सिद्धांत है जिसको मैं बहुत देर से कहता आ रहा हूँ और मैंने बहुत बार बड़े बड़े मंचों पे ये बात कही है कि हमें मंच लगाना ही नहीं चाहिए। मंच लगाना सिर्फ़ इसलिए चाहिए कि जो आदमी बोलने वाला है उसको नीचे से बुलाओ, एक सब्जेक्ट दो, वो अपनी सब्जेक्ट पे बात रखे और नीचे जाके बैठ जाए, फिर दूसरा आ जाए। लेकिन मैंने देखा है कि भाई बहुत से संगठनों ने जिनको मैंने ये बात कही उन्होंने कभी ये बात मानी नहीं। फूल माला डालने पे भी मैंने बहुत बार विरोध किया है, ये समझ के कि भाई फूल माला उसके आदमी के डालो जिसने कोई अचीवमेंट करी हो। आ, किसी को बुलाकर चाहे उसने हमारा सत्यानाश ही किया क्योंकि वो अपनी जाति का है या उसने चार पैसे दे दिए उसको फूल माला डालो, मैं इसके खिलाफ हूँ। लेकिन उसका भी हमारे बहुत से लोग हैं, संगठन है जिन्होंने कभी इस पे ऊपर कोई आ, सोच विचार नहीं रखी। उम्मीद है कि SAMAN SANGH जो हमसे गलतियाँ हो गई हैं पास्ट में, उनको दिमाग में रखते हुए, उनको सुधारते हुए SAMAN SANGH आगे बढ़ेगा। और मैं सभी का तो नहीं कहता, लेकिन कई इंटरनेशनल लोग हैं जो इसको साथ सहयोग देने के लिए फॉरवर्ड आते हैं और मैं जितना उनको समझा पाए हैं, जिनकी जितना उनको बता पाए हैं, वो उसके हिसाब से वो अपना अपना योगदान दे रहे हैं। जैसे जैसे SAMAN SANGH के लोग इंटरनेशनल लोगों को प्रभावित करेंगे और उनको ये बताएँगे कि SAMAN SANGH क्या अचीव कर सकता है, SAMAN SANGH किस लिए हम बना रहे हैं, तो बहुत से भ्रम जो उन्होंने पाल रखे हैं कि भाई हम एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करेंगे तो वो पॉलिटिकल पार्टी जीत जाएगी, जब हम कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट करेंगे तो बहुत बड़े वहाँ से स्टूडेंट्स निकलेंगे। बहुत सारी ऐसी योजनाएँ हैं जो इंटरनेशनल लोग कर रहे हैं जिसका कोई मेजर प्रभाव समाज पे ऊपर नहीं हो रहा। आशा है कि SAMAN SANGH अपने बीच में ये सारी तब्दीली करते हुए आगे बढ़ेगा। हम भी आपके साथ हैं, जैसे जैसे आप जहाँ चाहेंगे वहाँ हम आएँगे, जहाँ आ सकते हैं वहाँ हम आएँगे। मैं आपको इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों ने मुझे समय दिया, मैं बोलना तो आज नहीं था, मैं सुन रहा था बड़े ध्यान से कि कौन-कौन से कारण हैं जिनकी वजह से आज हम ये चर्चा कर रहे हैं कि भाई एक ही शहर में एक ही बाबा साहब की जयंती होनी चाहिए। ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, लेकिन कई बार मैं इस पे सोचता हूँ कि भाई ये बहुत अच्छा प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट नहीं है कि हम एक ही शहर में, क्योंकि कई शहर आज इतने बड़े हो गए हैं कि सभी लोगों को एक जगह इकट्ठे करना बहुत मुश्किल है। हम भी जहाँ जब पहले पहले आज से तीस चालीस साल पहले जब हम मनाते थे तो एक ही शहर में सारे यूके के लोग इकट्ठे होते थे, लेकिन जैसे जैसे हमारी पॉपुलेशन बढ़ी, जैसे जैसे हमारे अंदर जो बाबा साहब की चेतना बढ़ी, हमने अपने अपने संगठन बना लिए, अपने शहरों के संगठन बना लिए और, और शहरों में ही एक एक शहर में एक एक जयंती मनानी शुरू कर दी। आज कई शहर भी इतने हो गए, लंदन में ही अगर एक जयंती मनानी हो तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लंदन इतना बड़ा शहर है कि दसों भी अगर हम उसमें जयंतियां <laughs> दस टाइम पे मनाएँ तो आ, ऐसा मुझे लगता है कि भाई ये एक कॉन्सेप्ट पे भी आपको ध्यान देना चाहिए कि क्या हम एक शहर में एक जयंती मनाकर इसमें कामयाब हो पाएँगे या नहीं हो, उसका बेनिफिट क्या हमें होगा, उसका नुकसान हमें क्या होगा। मैं तो ये सोचता हूँ कि जयंती कहीं भी मिटे, लेकिन जो हमारा मिशन है वो कैसे गांव-गांव तक पहुंचे, इसकी तरफ हमें बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। जितने भी हम आज तक जितना भी हमने काम किया है, चाहे देश में विदेश में, हम आम पब्लिक के बीच में पहुंचने में नाकाम रहे हैं, ये मैं सबके सामने मानता हूं। और कोई मुझे संगठन नहीं दिखाई देता जो गांव-गांव में जाकर अपने लोगों को एजुकेट करने वाला, अपने लोगों को सिखाने वाला। लेकिन बातें सारे यही करते हैं कि हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, लेकिन करेगा कौन, करेगा कौन? तो SAMAN SANGH के लोग आज जो सुन रहे हैं, अगर ये जिम्मेदारी SAMAN SANGH के लोग अपने ऊपर लेते हैं तो मुझे लगता है कि हम इसमें कामयाब हो जाएँगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, साधुवाद करता हूँ। जय भीम, नमो बुद्धा, जय संविधान।
बहल सर,
जी सर।
एक तो ना आप के यहाँ जो जानकार हैं इधर पंजाब में और गुजरात में, उनमें से दस लोगों का नाम थोड़ा सा दे देना ताकि हम उनको कांटेक्ट कर लें और वो आ जाएं आपके कहने से ना। तो दस लोगों पे थोड़ा सा होमवर्क कर लेना, कुछ नंबर मैं भेज दूंगा आपको, तो उनको बात कर लेना, क्योंकि अगर आप वैसे तो आप आ ही रहे हैं, अगर इनकेस अगर आ जाते तो अच्छी बात है, उनसे मिल हम भी मिल लेंगे, और नहीं दस पंद्रह नाम आपकी तरफ से हो जाएंगे तो अच्छा रहेगा।
आ, मैं भेज
और दूसरा जो आपने ये कहा कि एक शहर में एक नहीं होनी चाहिए, या मैं इससे थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, तो दरअसल क्या है कि हम दिल्ली में पार्लियामेंट में मनाते हैं और सारे लोग पार्लियामेंट आते हैं, सबको पता है कि पार्लियामेंट आते हैं, और जहां संख्या कम होती है वहां हर हालत में एक शहर में साल में कम से कम एक बार इकट्ठा होना हमारी सुरक्षा की गारंटी है। ये जो नियम है पूरे शहर को एक साथ इकट्ठे होने का, ये तब काम नहीं करता अगर सारे लोग एक से हों, पर जहां अल्पसंख्यक होते हैं या जहां प्रताड़ित लोग होते हैं उनको अपनी स्ट्रेंथ और पावर दिखाने के लिए उस दिन हर हालत में एक साथ इकट्ठा होना ही पड़ेगा। इसके एग्जाम्पल नेचुरल वे में चलते हैं। जैसे सिख लोग हैं, जब सिखों का गुरु नानक बर्थडे आता है, अब तो गुरु गोविंद सिंह भी मनाते हैं वो, और भी और भी गुरुओं का मनाते हैं, तो दिल्ली के अंदर सारे सिख कनॉट प्लेस के गुरुद्वारे में आते हैं, सारे सिख, उनकी संख्या बहुत कम है, मगर जो वो सारे इकट्ठे होते हैं तो संख्या कम होने के बावजूद अपने वाहन ले आते हैं और रोड जाम कर देते हैं, तो ऐसा लगता है कि पूरी दिल्ली में सिख ही सिख हैं, तो उनकी तूती बोलती है, थूती बोलती है। उसके बाद उनके जो गुरुद्वारे हैं वो वीरान ना हो जाएं, बेकार ना हो जाएं, तो उन्होंने नियम बनाया हुआ है कि एक संडे को वो वेस्ट के सारे गुरुद्वारे में जाते हैं, तो सारे दिल्ली के सिख वेस्ट में आ जाते हैं उस दिन, और वेस्ट में आके और वो एक रैली निकालते हैं जो सारे गुरुद्वारे से जाती है। फिर उससे अगले संडे जो आता है, उससे अगले संडे को वो ईस्ट में निकालते हैं, और सारी दिल्ली के जो सिख हैं वो ईस्ट में इकट्ठे हो जाते हैं। तो ऐसा लगता है कि भाई ईस्ट में कितने सारे सिख हैं, वेस्ट में कितने सारे हैं, जबकि वो सारे सिख एक ही हैं। तो वो अपने चार पांच दिन लगाते हैं पूरे साल में एक साथ इकट्ठे होने के लिए और एक पॉइंट पे इकट्ठे होने के लिए, उनका नेटवर्क है। हमारे जो लोग बिखरे हुए हैं उनको कंफर्टेबल नहीं देखना है, उनको कंफर्ट नहीं देखना है कि मैं घर के पास जाके जयंती मना लूं तो वो ज्यादा अच्छा है, उससे तो वो मारे जा रहे हैं। उनको अब जयंती नहीं मनानी है, उनको बेसिकली अपनी स्ट्रेंथ शो करनी है। पार्लियामेंट में हम अपनी स्ट्रेंथ शो करते हैं, हम पार्लियामेंट में जाते हैं तो हमने डिक्लेयर किया हुआ है कि हम पार्लियामेंट ही जाएंगे, चाहे कोई हमें सोने की थाली में रख के और चांदी की चम्मच से हलवा भी खिलाए, हम उसका फेंक देते हैं। हम पार्लियामेंट जाएंगे और वहां हाथ में रख के रोटी खाएंगे, तो हमारी स्ट्रेंथ वहां लाखों में पहुंचती है। अगर हमने ये कह दिया कि दिल्ली बड़ा शहर है और चार कोनों में मना लो तो हम खत्म हो जाएंगे।
आपका जो लंदन है, आप वहाँ अल्पसंख्यक हैं, अगर आप वहाँ एक जगह इकट्ठे नहीं होंगे और एक दिन अपना कुर्बान नहीं करेंगे, लंदन की दूरी 200 किलोमीटर राइट और 200 किलोमीटर लेफ्ट हो सकती है, क्योंकि दरअसल क्या पूरा लंदन ही शहर है अब तो, अब तो वो कंट्री का शहर ही हो गया पूरा। तो आपको फिर भी वहाँ 200 किलोमीटर राइट या लेफ्ट करके इकट्ठे होके आपको पूरे लंदन को ये बताना पड़ेगा कि अब हमारी संख्या 10,000 और आपको बल भी मिलता है उससे। अगर आप उस दिन 200 किलोमीटर आना जाना बचा लेते हैं तो पूरे साल आप वीक रहेंगे। ये जो परंपरा है, ये परंपरा बहुत पुरानी है और हमारी है इकट्ठे होने की। जो हमारे समझे लगते थे पहले, समझे का मतलब होता था मेले, समझे का मतलब बाद में समाज कर दिया, समझे का मतलब मेले है पाली के अंदर। तो हमारे जो समझे लगते थे वो साल में 3-4 समझे लगते थे, उसमें दूर दूर से लोग कई कई हफ्ते तो पहले आते थे। वो परंपराएं हमारी अभी भी हैं। जो रा-, जो राजस्थान में पुष्कर मेला लगता है वो हमारा मेला है। जो शहरों में बड़े बड़े जो मेले लगते हैं, जैसे गढ़ के मेले लगते हैं, गंगा किनारे लगते हैं, वो हमारे मेले हैं जो हफ्तों चलते हैं। ये हमारी परंपरा है। हम उन परंपराओं को नहीं मानते और अपने कंफर्ट जोन में जाते हैं, निश्चित मर जाएंगे हम, हमें कोई नहीं रोकेगा। इसलिए मुसलमानों में जो परंपरा है वो दिन में 5 बार मिलने की है। वो 5 बार दिन में मिलते हैं और हफ्ते में एक बार मस्जिद में मिलते हैं, जो जामा मस्जिद होती है, बड़ी मस्जिद। और जब उनकी और भी ज्यादा बड़ी गैदरिंग होती है तो ईदगाह में मिलते हैं। उनकी ईदगाह होती है, ईदगाह में शहर की सबसे बड़ी जो ईदगाह होती है उसमें सारे शहर के लोग मिलते हैं और वो साल में 3 बार मिलते हैं। ऐसे ही क्रिश्चियन मिलते हैं, ऐसे ही सिख मिलते हैं, ऐसे ही दशहरे और दिवाली के अंदर ये जो लोग हैं बाकी ये मिलते हैं। हालांकि वो हमारे फेस्टिवल हैं, तो हम कहाँ जाएं? बेसिकली क्या है, सारे buddhist हैं नहीं तो आ नहीं सकते, सारे अम्बेडकरवादी है नहीं तो आ नहीं सकते। तो बड़ी मुश्किल से ये मूवमेंट बनी है, जो जयंती की मूवमेंट है। अगर हम इस मूवमेंट का बेनिफिट इकट्ठे होने में नहीं कर पाए, और यही मूवमेंट है, तो हम खत्म हो जाएंगे अगर कम फटेंगे। इसलिए एक शहर में, एक नागपुर के अंदर प्रस्ताव पारित हुआ जिसमें आप भी थे, वो बहुत सोच समझ के, और यहाँ जो भी प्रस्ताव रखे जा रहे हैं वो नेचुरल वे में रखे जाते हैं। दरअसल मेरी गलती है कि जब वो प्रस्ताव रखे जाते हैं तो मैं डि-, मैं डिटेल में बताता नहीं, क्योंकि वहाँ टाइम बड़ा कम था। अगर मैं इसी सब्जेक्ट को वहाँ एलोबरेट कर देता तो 20 मिनट और निकल जाते। वैसे लोग परेशान रहते हैं कि सुधीर सबसे ज्यादा बोलता है, उसमें बड़ी दिक्कत है, और ज्यादा एलोबरेट करूंगा तो और ज्यादा बोलेंगे। तो ये इसलिए यहाँ जो हम जितने भी अब तक वो लेके आए वो नेचुरल वे के हैं, हमारे अपने नहीं है सर, सारे प्रस्ताव पुराने ही हैं और उन्हीं को ला रहे हैं हमने निकाल निकाल के। Thank you sir.
Sir जी, मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा कि ऐसा नहीं है कि भाई हम इकट्ठा नहीं होना चाहते या हम इसका प्रयास नहीं करते, लेकिन मैं किसी को भी नहीं दोष देता कि भाई हमें दुश्मन ने बांट दिया है या जे। आज हमारे अंदर जो भावना है, हम अपनी जाति का इतना बड़ा, अ, भरम पाल के रखे हुए हैं कि हम अपनी जाति में ही बाबा साहब को, अ, सेलिब्रेट करते हैं, हम अपनी जाति में ही, अ, अपने महापुरुषों को बाकी को सेलिब्रेट करते हैं। और बहुत सी लोग तो बाबा साहब का नाम लेकर अपनी जाति का जो फिगर हेड है उसको प्रोजेक्ट करते हैं कि भाई बाबा साहब मुझे दुख से कहना पड़ता है कि वो ये समझते हैं कि भाई बाबा साहब जैसे मैं दो जातियों का लेता हूँ पंजाब से, क्योंकि उन पे मुझे दिक्कत नहीं होती उनका नाम लेने में। जैसे एक है रविदासिया कम्युनिटी या चमार कम्युनिटी जिसको हम कहते हैं, वो कहते हैं कि रविदास जी की मेहरबानी से बाबा साहब इस्टेब्लिश हुए। उधर दूसरे फिर डंका बजाते हैं कि वाल्मीकि जी की मेहरबानी से ही बाबा साहब जो प्रोजेक्ट हुए या बाबा साहब आए। और जब मैं उनको ये कहता हूँ कि ये दोनों लोग पहले भी जहाँ थे, लेकिन बाबा साहब आए तो आपको जो नसीब हुए, तो तो मेरे साथ उल्टा सीधा बोलते हैं। लेकिन ये सच्चाई है कि अगर बाबा साहब Ambedkar नहीं आते तो ना रविदास वालों को रविदास जी महाराज मिलते और ना वाल्मीकि वालों को वाल्मीकि मिलते। वो सच्चे हैं झूठे हैं क्या है उनकी आइडियोलॉजी, वो उसमें मैं नहीं जाता। लेकिन इन चीजों ने हमें जहां विदेशों में भी जिसकी जरूरत नहीं है, cast के cast बेस पे ना तो हमें जहां कोई रिजर्वेशन मिल रही है, ना cast बेस पे हमें कोई नौकरी मिल रही है, ना cast बेस पे हमें कोई मान सम्मान मिल रहा है। जो कुछ भी विदेशों में हमें मिल रहा है वो अपने टैलेंट और अपनी एजुकेशन और अपनी योग्यता के हिसाब से मिल रहा है। इसमें cast कोई पार्ट नहीं प्ले करती। लेकिन इसके बावजूद भी हमारे अंदर एक cast का ऐसा कॉन्सेप्ट तैयार करके हमें पेश किया गया है कि हम उससे कितना भी हमें नुकसान होता है फिर भी उसको छोड़ने को तैयार नहीं है। तो ये इसलिए जो आप लोग कह रहे हैं कि भाई बहुत सी cast को अगर हम cast का नोशन ही छोड़ दें तो हम इकट्ठे हो सकते हैं, लेकिन हम छोड़ नहीं रहे। ये मेरी बड़ी दिक्कत है इसमें। आ, मेरे आ, बहुत सारा बातें कहने के बावजूद भी आ, लोग लाइन पे आने ही रहे। शायद आ, मेरे जैसे लोग आ, बहुत सी चीजों को कंडेम करने वाले या उनके विरोध में बोलने वाले कम हैं और उनकी फेवर में बोलने वाले बहुत ज्यादा हैं, इसलिए आ, मेरी बात शायद उनके पास नहीं पहुंच रही, या उनको कन्विंस नहीं कर पा रही, या मैं उनको समझा नहीं पा रहा, क्योंकि मैं कोई ट्रेंड प्रचारक तो हूं नहीं, आ, ना ही मैं कोई हिस्टोरियन हूँ। मुझे तो ये लगता है कि भी जितना बाबा साहब को पढ़ के मैं आगे बढ़ा हूँ, हर आदमी अगर बाबा साहब को समझ जाए तो वो भी पढ़ जाए। जैसे मेरी दो तीन पीढ़ियों में इतनी बड़ी तब्दीली आ गई है, तो अगर दूसरे पढ़ेंगे तो उनकी भी तब्दीली आएगी। लीजिए, मैं जहाँ हो सकता है मेरे में फॉल्ट हो कि मैं समझा नहीं पा रहा, जहाँ मेरे में फॉल्ट हो कि मैं उनको कन्विंस नहीं कर पा रहा, लेकिन कहीं ना कहीं ये समस्या है। जय भीम नमो बुद्धाय।
मैं आपको एक सर सर दरअसल क्या है, जो समस्या है वो मैं आपकी एक कहानी में बता देता हूँ, आपको शायद समझ में आ जाए। वैसे तो आप बड़े हैं, आपको क्या समझाना, फिर भी एक कहानी है छोटी सी।
वो एक दो दोस्त थे तो एक दोस्त दूसरे दोस्त के घर आया, दोनों मुस्लिम थे। तो उसने कहा कि दावत में चलना है, मेरे साथ चल। किसी के यहाँ आया होगा, वहाँ दावत में जाना होगा उसको तो उसने कहा, तू मेरे साथ चल दावत में। तो उसने कहा, यार मैं दावत में तेरे साथ जाके क्या करूँगा, मैं तेरा मेहमान हूँ, न्योता तेरे को आया है, निमंत्रण तेरे को, तू जा यहाँ से। कह रहे, तू चल रहा कोई बात नहीं, वहाँ भी मैं बोल दूँगा कि मेरा दोस्त है, तू दावत में चल। तो कह रहा, यार दावत में तो चलूँ, मेरे पास पजामा नहीं है। तो कह रहा, कोई बात नहीं, तू पजामा मेरा ले। कह रहे, यार तेरा पजामा तो बहुत लंबा है, मेरे को छोटा पजामा चाहिए। तो कह रहे, कोई बात नहीं, छोटा करवा देते हैं। तो उसने घर में सबको बोल दिया कि भाई पजामा इसको छोटा छोटा करना है। तो पजामा छोटा लेके और पजामा पहन के चल दिए। तो पजामा वो जब से ज़्यादा ऊँचा हो गया। तो जब पजामा ऊँचा हो गया तो वो वहाँ दावत में जाने लगा। तो दावत में जाके कहने लगा कि ये मेरे दोस्त हैं, ये मिलिए ये मिलिए, और ये पजामे का जो मामला है बड़ा मुश्किल हो गया, इस पजामे को मत देखना कोई, ये पजामा गलती से छोटा हो गया। तो उसके दोस्त ने कहा, यार तू पजामे का ज़िक्र क्यों कर रहा है? कह रहा, मैं ज़िक्र नहीं करूँगा, पजामे की गलती हो गई। फिर दूसरे दोस्त से मिलवाया। तो उसने कहा कि ये जो मेरे दोस्त हैं इनसे मिलिए और यार पजामे का कोई ज़िक्र नहीं है, ये छोटा हो गया, इसका कोई ज़िक्र नहीं करना है। उसने कहा, तूने फिर ज़िक्र किया? कह रहा अच्छा मैं कुछ कहूँगा नहीं। फिर वो तीसरे के पास गया, उसने कहा कि ये जो क्या बोलते हैं, मेरा दोस्त है, इससे मिलिए, और भाई मैं देखो साफ़ बता देता हूँ कि मैंने पजामे कोई ज़िक्र नहीं किया है, आप इस बात को यकीन करना, और देखो मैं इसके सामने बोल रहा हूँ। तो क्या है कि हम cast को बार बार कहें कि cast हमको खत्म करनी है और cast का हम ज़िक्र हर स्टेप पे करें तो ज़िंदगी में cast खत्म नहीं होती तो ज़िक्र बढ़ता जाएगा। आप जब भी उसका ज़िक्र करेंगे, आपने ये भी कहा कि बाबा साहब ने कहा कि माइंड का नोटेशन है और आपने उसका ज़िक्र भी कर दिया, आपको अपने एग्ज़ाम्पल खत्म करने पड़ेंगे। अगर आप अपने एग्ज़ाम्पल खत्म कर दोगे cast के ऊपर तो cast को जीत जाओगे, और अगर cast के एग्ज़ाम्पल कोट करते रहोगे तो पजामा नहीं खत्म होने वाला, उसका तो ज़िक्र चलता ही रहेगा। बस आपने सीने पे पत्थर रख के और इसको ज़िक्र खत्म करके और आप अपने बाबा साहब का, और बाबा साहब की बहुत सारी बातें हैं, बुद्ध की बहुत सारी बातें हैं, और बाबा साहब ने cast की एक ही किताब दी है, बाकी किताबें तो सारी उनकी और सारी हैं, तो और सारी किताबों का ज़िक्र कर लें। हमने तो इसलिए यहाँ समण संघ में जो बेसिक नियम है उसमें साफ कह दिया कि cast का ज़िक्र ही नहीं होगा, cast का जो चैप्टर ही क्लोज कर दिया है, और कोई cast का ज़िक्र करेगा, प्रैक्टिस करेगा, तो वो समण संघ में समझा नहीं समण संघ को, क्योंकि समण संघ में आके अगर cast cast खेलेगा तो फिर तो समण संघ खत्म हो जाएगा। तो आप भी थोड़ा सा क्या बोलते हैं, पत्थर रख लीजिए और अब लोगों को cast का ज़िक्र करना ही बंद कर दीजिए, अपने आप खत्म हो जाएगी। आप यकीन मानिए, यही बाबा साहब ने बताया सर।
सुधीर सर जी, मुझे एक बात बताओ, cast हमारे अंदर एक बहुत बड़ी भयंकर बीमारी है, इसका इस इसके वजह से जो हमें नुकसान हो रहा है, अगर हम उसका ज़िक्र करना छोड़ देंगे तो क्या ये बीमारी हमारे अंदर से चली जाएगी?
हाँ सर, ये चली जाएगी। देखो, आपने अगर ध्यान दिया होगा तो आप अपने जितने लेक्चर हैं आप उठा लीजिए, आपकी लेक्चर में cast आती है, और आप मेरे लेक्चर उठा लीजिए, उसमें कभी cast नहीं आती।
और cast को हम बीमारी नहीं मानते क्योंकि हमने तो इसको बहुत पहले से एडॉप्ट करना, मानना और इसकी प्रैक्टिस करना छोड़ दिया। और यहाँ भी जो समण संघ में जो मैं लेक्चर देता हूँ या जो भी मैंने वीडियोज बनाई हैं, मैं कभी cast cast का कोई बहुत ज्यादा जिक्र आ जाए तो मैं बता देता हूँ कि बुद्ध के समय ये नहीं थी, बाद में नहीं थी, कैसे बनी कैसे नहीं। और मेरा तो चैलेंज रहता है कि भाई जो लोग cast को लेके घूम रहे हैं या उसका जिक्र करें वो मेरे को बता दें कि cast कितनी, कितने मीटर ऊंची है, कितने मीटर छोटी है, कितने किलोग्राम भारी है, कितने किलोग्राम हल्की है, ये बनाई किसने, इसका बनाने वाला कौन है, इसकी किताब कहाँ लिखी हुई है, इसका रचयिता कौन है, इसका उद्देश्य क्या था, इसकी मेरिट क्या है, इसकी डिमेरिट कहाँ लिखी हुई है, किसने कोट की, कब बनी, किसने बनाई, कौन सी परिषद थी, किसने बनाई, उद्देश्य क्या था, उनके नाम क्या थे, लेखक क्या थे। मैं तो ओपन चैलेंज करता हूँ। अभी लखनऊ की मीटिंग में भी मैं चैलेंज करके आया, वहां पे एक सज्जन आगे उन्होंने cast का जिक्र छेड़ दिया, तो मैंने कहा भाई तुम cast का जिक्र तो छेड़ते हो पर तुम्हें पता है कि cast है नहीं कहीं, बाबा साहब ने साफ कहा है, तुम बाबा साहब को पढ़ते पढ़ते तो हो नहीं, और उसका खामे का बाबा साहब ने भी जो एनालिसिस cast के अंदर बोला है वो सिर्फ मेरिट और डीमेरिट की बात की है, और सभी लोगों ने मेरिट और डीमेरिट की बात की है। और जितने भी अभी यहाँ जो हमारे एक सौ इकहत्तर लोग हैं, अगर हम cast पर जिक्र करना शुरू करते हैं तो ये एक एक आदमी छह छह घंटे बोल देगा cast पे, क्योंकि cast से प्रताड़ित हैं और ये जबरदस्ती cast को चुपकाए बैठे हुए हैं। इन सबसे पूछ लो कि जो तुम्हारी cast है वो कहाँ से आई कहाँ से नहीं, इनके पास जवाब नहीं है, किसी के पास जवाब नहीं। कोई आप भी नहीं बता सकते कि जिस cast से आप पीड़ित हो या जो आप cast का जिक्र करते हो वो कहाँ से आई, किसकी आई, पहली cast कब बनी कब नहीं। रात भर सोचना आप सर, दिन भर सोचना, सब लोगों से पूछना, आप जिक्र नहीं, आप बता नहीं सकते कि वो cast का डेवलपमेंट कैसे हुआ, कौन उसका रचयिता था, किसने बनाई, इसका लेखक कौन, कौन से सन में बनी, कहाँ बनी, कौन से शहर में बनी, कौन सी किताब में बनी, कब किसने बनी, क्यों बनाई गई, आप बता नहीं सकते। मगर आप उसकी प्रैक्टिस करते रहोगे तो वो आपके सीने पे हावी रहेगी, आपके मन मस्तिष्क में हावी रहेगी। यही खेल है सर, यही खेल है।
सर जी
और यही खेल में क्या बोलते हैं, उन्होंने फंसा रखा है। इसको खेल को बाबा साहब ने खत्म करने के लिए साफ साफ कहा था, और उन्होंने धम्मी दे दिया कि जिसको दवा डायरेक्ट समझ में ना आती हो वो अपना धम्म अपना ले तो उसमें उसमें cast है नहीं, तो वहां वहां उसकी जान छूट जाएगी। तो इसका जिक्र सर बंद करना पड़ेगा आपको।
आ, सर जी मैं सर जी एक मिनट एक मिनट एक ए, एक मिनट एक मिनट।
Sudhir Raj जी सर मैं मैं कुछ कहना चाहता हूँ दो एक मिनट के लिए।
सर जी मैंने जीवन में हमेशा ये कहा है जब मैं अपनी बात रखता हूं कि मैं एक cast के लिए एक वर्ग के लिए या एक अपने रीजन के लिए कि जैसे मैं पंजाब से हूं या तो मैं उसके लिए काम नहीं करता, मैं बाबा साहब के मिशन के लिए काम करता हूं। लेकिन मैं अपनी जाति कई बार इसलिए कि जो सामने लोग बैठे हैं मैं उनको ये संदेश देना चाहता हूं कि जिस दलदल में तुम फंसे हुए हो, बाबा साहब Ambedkar का सहारा लो, जैसे मैं वहां से निकल गया तुम भी निकल जाओ, ये मेरा कंसेप्ट होता है। वरना cast को प्रमोट करना या cast के ऊपर कोई प्रिविलेज लेना, ये मेरा ये मेरी बात नहीं होती।
नहीं, वो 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 सर हम वो अच्छी तरह से, वो अच्छी तरह समझते हैं, इसलिए जो आप यहाँ बोलते हो, हम उसको कभी भी काउंट कभी नहीं कहते किसी के सामने। क्योंकि जो आप बोले, हमें पता है कि आप उनको पुड़िया बाँध के दवाई दे रहे हो, उसमें उनका नाम बताना ज़रूरी है, वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है। मगर यहाँ सर क्या हो रहा है कि अभी लखनऊ की मीटिंग में हम गए, वहाँ वामन मेसराम की BAMCEF का एक बंदा आया हुआ था। अच्छा मीटिंग में एक व्यक्ति ने अपने नाम के साथ में cast का अलंकार जोड़ जोड़ रखा था। जैसे ही उस व्यक्ति ने cast के नाम का अलंकार बताया, वो व्यक्ति फ़ौरन उसका फ़ोन नंबर लिया। तो मैंने ये ध्यान दिया कि इतने सारे लोगों का इंट्रोडक्शन हुआ, इसने और किसी का तो फ़ोन नंबर लिया नहीं, पर इस व्यक्ति ने अपने नाम के साथ में अपनी cast का अलंकार जोड़ा हुआ है, इसने उसका फ़ोन फ़ोन नंबर ले लिया। तो मुझे समझ में आया कि भाई ये जो संगठन जो BAMCEF का टूटा था, खासतौर से BAMCEF वाला, इसमें cast का फैक्टर भी रहा है तोड़ने में, और वो फैक्टर बहुत निगेटिव है। और यहाँ जो उत्तर प्रदेश में काम किया था इस मेसराम ने, उसने cast के बेस पे क्या बोलते हैं किया था, जो काम ब्राह्मण कर रहा है कि cast से cast को लड़ा रहा है, वही काम BAMCEF ने किया, और इसीलिए अंत भी उनका यही हुआ कि वो टूट गए और खत्म हो गए। आपको पता होगा कि गुजरात के अंदर और उत्तर प्रदेश के अंदर BAMCEF जो जो मेसराम है उसको निकाल दिया गया और उसको हटा दिया गया है। तो निगेटिव परिणाम आते सर, cast तो जहर है, आप अगर अपने घर में cast cast खेलोगे तो आपका घर तो डूबेगा डूबेगा, इसमें तो कोई बचा कोई बचा नहीं सकता। ये बड़ी दिक्कत है सर इसके साथ।
सर जी मैं ए, ए, एक मिनट में इसका जवाब दे के मैं बात अपनी जो मेश्रम साहब की आप बात करी है जैस सबसे बड़ा जो BAMCEF के टूटने का था प्रॉब्लम थी वो cast की थी। इसको मैं फिर कभी इलेबोरेट करूँगा। सेकेंडली जो बात आप कह रहे हैं मैं हमेशा जहाँ भी जाता हूँ कई बार जैसे वाल्मीकियों की ही सभा होती है सारी तो मैं उनको ये कहता हूँ बहुत से लोग जो हैं उसमें डॉक्टर्स हैं और नाम के साथ अपने वाल्मीकि लिखते हैं तो मैं उनको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि आप अपने नाम के साथ वाल्मीकि लिख के क्यों अपने आप को धोखा दे रहे हो कि जो शिक्षा का अधिकार मिला है, जिससे तुम डॉक्टर बने हो, जिससे तुम अधिकारी बने हो, वो तो बाबा साहब Ambedkar का है। लिखना है तो बाबा साहब Ambedkar का नाम पीछे लिखो। तुम वाल्मीकि को ज़िंदा रख रहे हो और अपनी जो गुलामी है उसको ज़िंदा रख रहे हो, अपनी जो आपके प्रति जो घृणा है उसको ज़िंदा रख रहे हो वाल्मीकि को नाम लगाकर। मैं अपनी तरफ़ से जितनी मुझे समझ है, मैं ये नहीं कहता कि भी मैं बहुत माहिर हूँ, जितनी मुझे समझ है मैं कोशिश कर रहा हूँ लोगों को बताने की कि क्या क्या वो गलत कर रहे हैं क्या क्या उनको दुरुस्त करने की ज़रूरत है।
नहीं बहल सर, बहल सर, आपने जितना काम वहाँ लोगों के रिफॉर्मेशन के लिए किया, पंजाब में सबसे ज़्यादा दुश्मन आपके हैं इस बात के लिए, क्योंकि आप जब उनको सीधे सीधे चैलेंज करते हो कि ये जो आपने फिक्सेस बातें, झूठी बातें ली और आप बुद्ध की बात करते हो, वहाँ हालत ये हो गई है कि उन लोगों ने ऑलरेडी उनके माइंड को बुद्ध के अगेंस्ट में तैयार किया हुआ है, और आप वहाँ बुद्ध की बात करते हो, आपके तो इतने दुश्मन हैं कि आपको तो सिक्योरिटी गार्ड लेके जाना चाहिए पंजाब में। मैं आपको सही एडवाइस कर रहा हूँ।
नहीं, बाबा साहब को जानने वाले, प्रेम करने वाले भी बहुत हैं, तो मुझे सिक्योरिटी की तो
हाँ नहीं है, मगर आप, आपकी ये खरी खरी बोलने से, क्योंकि आपको कोई लालच वालच तो है नहीं, आपको कोई वोट तो मांगना नहीं है आपको, आप तो चाहते हो लोगों का उद्धार हो जाए, लोग जल्दी से Ambedkarite हो जाए तो उनका सफल हो जाए मामला। और आपकी इसी बात से, अच्छा यहाँ जैसे जैसे समण संघ में आपने काम शुरू किया, कई BAMCEF वाले लोगों के निगेटिव कमेंट्स आए आपके बारे में, तो हमको समझ में आया कि आप जो खरी खरी उनको सुना रहे हो उससे उनके पेट में दर्द हो रहा है, उनको लगता है अच्छा ये तो तब है जब सब पूरे दुनिया को हमने ये बता रखा है कि समण संघ का कोई अकाउंट नहीं है और कोई पैसा नहीं लेते, और हम सबसे पैसे के लिए मना करते हैं, और हमने एनआरआई से भी कह दिया कि भैया हमको पैसा नहीं चाहिए, हमको तो आपकी, आपकी जो एजुकेशन है, जो आपके पास में बुद्धि और जो आपके पास में टैलेंट है और जो टाइम है वो चाहिए हमें।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो,
जी।
तो उससे दिक्कत हो रही है उनको।
चलिए आगे बढ़ाते हैं, हाँ, हम ही बातें करते रहेंगे तो वन टू वन हो
जी सर।
तो आप सबका
जाएगी।
आप यकीन मानिए हम और आप बात कर रहे हैं तो ये एक सौ पचहत्तर कहीं हटे नहीं आज, वरना ये भाग जाते हैं अब तक सारे। <laughs> दस चालीस हो रहे हैं।
हाँ, ये तो बात सच्ची है कि एक सौ, एक सौ पचहत्तर लोग अभी भी जुड़े
सुधीर जी एक मिनट में बोल, मैं बोलना चाहता हूँ एक मिनट।
हाँ बोलिए बोलिए सर बोलिए।
हुए हैं।
सर एक मिनट प्लीज, एक बात बता
आप, आपकी वजह से ही अभी, आपकी वजह से सर एक
ये
सर सुधीर जी आप इसका, इसका आप परमानेंट।
है अभी।
ब्रिज, ब्रिज मोहन सर एक मिनट, ये जो है कोई सा-
हाँ जी परियार साहब एक मिनट जरा मुझे दीजिए।
कुछ समण संघियों के कमेंट ले लीजिए सर।
अपने जो विषय है इस इस पे बात करेंगे, चर्चा चलेगी, उससे पहले कोई साथी नए जुड़े हैं वो प्लीज अपना परिचय दें कोई, क्योंकि आज परिचय
जी परियार जी।
वो परियार सर वो एक एक मिनट के लिए
से।
Sir doctor Rajesh
बोले, उनको एक एक मिनट टाइम दे दो सर, दोनों एक एक मिनट मांग रहे हैं।
कौन सर?
वो
sir doctor Rajesh Mehra का है।
sir मैं बोल रहा हूँ M S Mehra, M S Mehra sir.
परियार सर मैं भी बोलना चाह रहा हूँ सर।
वो हैंड
ये allowed है?
हाँ बोलिए M S Mehra sir बोलिए।
परियार सर मैं भी बोलना चाह रहा हूँ।
हाँ, मैं सर ये कह रहा था सुधीर राज जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इसका आप परमानेंट, इसका आप परमानेंट इलाज करिए, हम सबको buddhist बनाइए। एक आप मीटिंग करें, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ लोगों को बुला के सबको buddhist बनाइए ऑफिशियली, यही इसका समाधान है और यही इसका इलाज है। जब तक हम buddhist नहीं बनेंगे हम ये जाति की बात करते रहेंगे। तो हमें ऑफिशियली buddhist बनना पड़ेगा, इसीलिए हमारी काउंटिंग आज बुद्धिस्टों की काउंटिंग, बुद्धिस्टों की काउंटिंग आज हिंदू में बहुत कम हो गई, हम ऑफिशियली buddhist नहीं है, नॉन अनऑफिशियली buddhist हैं।
मेहरा सर यहाँ तो पहले से ही आरोप लग रहा है कि समण संघ buddhist बना रहा है सबको।
ऑफिशियल कैसे होते हैं मेरा साहब बताना प्लीज।
ऑफिशियली, ऑफिशियली ऐसे होंगे कि आपको अपना
मैं एक बात मानना चाहता हूँ कि
आप, आप हिंदू कहते हो, आपके हिंदू का कोई सर्टिफिकेट है आपके पास?
हाँ, कब, कब आप कैसे, कैसे ऑफिशियल हिंदू हैं, ये भी तो बात हमें करनी चाहिए ना कि हम कब हिंदू बने, कैसे हिंदू बने और क्या हमें अधिकार मिले हिंदू बनने से, क्या हमारे से लूट लिया गया।
हाँ बिल्कुल। नहीं बहल साहब ये तो बड़ी बातें आ जाएँगी। नहीं नहीं नहीं, इतना छोटी बात बहुत है कि आप हिंदू कहते हो तो हिंदू का सर्टिफिकेट कहाँ आपके पास, कहाँ रिटर्न में क्या है?
मुझे तो ऐसे धर्म लगता है सर जी के हमें भेड़ बकरियों की तरह ना एक बाड़े में ताड़ दिया गया है और बाहर बोर्ड लगा दिया है कि ये सब हिंदू हैं।
हेलो हाँ सर। हेलो हेलो सर हाँ।
बस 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 ठीक करो।
सर सर एक मिनट मैं बोलना चाहूँगा सर।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।